धन्यवाद। Dr. Ashok Bajpai.
उपसभापति महोदय जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इतने महत्वपूर्ण विधेयक पर आपने मुझे बोलने का अवसर दिया। मैं बधाई देना चाहूँगा मानव संसाधन मंत्री जी को कि जो हमारा 2014 का संकल्प था, हमने इस विधेयक के माध्यम से उस संकल्प को पूरा करने का काम किया। तीन संस्कृत डीम्ड विश्वविद्यालयों को केंद्रीय विश्वविद्यालय में परिवर्तित करने का काम किया। मान्यवर, आज भाषण की शुरुआत आपने कांग्रेस के एक वरिष्ठ सदस्य ने प्रारंभ किया, लेकिन मुझे उनके भाषण से ऐसा लगा कि आज़ादी के पैंसठ सालों में इस देश में जो संस्कृत की दुर्दशा हुई है वो कारण आज स्पष्ट हो गया कि जो संस्कृत के प्रतिभाव आज प्रदर्शित हुआ उससे लगता है कि संस्कृत के साथ कितना अन्याय आज़ादी के इन पैंसठ वर्षों में हुआ, और जिसका कारण है कि आज जो स्वयं आंकड़ा प्रस्तुत किया जा रहा था कि संस्कृत भाषी लोगों की संख्या इतनी कम हो गई।
कृपया कृपया बैठकर बात ना करें।
मान्यवर, दुनिया का सबसे समृद्ध साहित्य किसी भी भाषा में, दुनिया की किसी भी भाषा में इतना समृद्ध साहित्य रचा नहीं गया जो संस्कृत भाषा में रचा गया। मान्यवर, आज भी वेद हों, पुराण हों, इतने हजारों वर्ष पहले जिनकी रचना हुई थी, आज भी वो समसामयिक हैं, सार्वकालिक हैं, सर्वदेशिक हैं। आज भी वो किसी देश की सीमा में बंधे नहीं हैं हमारे वेद और पुराण, और उनमें जो लिखा गया है आज भी अगर उनकी विवेचना करते हैं तो आज भी कितने वो सामयिक हैं। हमारे उन विद्वानों ने, ऋषियों ने, मनीषियों ने के इन गहन साहित्य की रचना करते समय हजारों वर्ष आगे की उन्होंने कल्पना कर ली थी और उसकी संरचना करते समय आज भी जब हम उसका अध्ययन करते हैं तो ऐसा लगता है कि आज उतने ही समकालीन हैं, उतने ही सामयिक हैं वो जो साहित्य उन्होंने लिखा। मान्यवर, गीता जिसे सारी दुनिया श्रीमद् भागवत गीता का अनुसरण करती है, और आज मैं समझता हूँ पाश्चात्य देशों में भी श्रीमद् भागवत गीता का जो जिस तरीके से लोगों ने उसका अध्ययन प्रारंभ किया है, एक सार्वभौमिक ग्रंथ के रूप में आज गीता सारी दुनिया में मान्यता प्राप्त है। तो मान्यवर, एक ऐसा, ऐसा भाषा, संस्कृत केवल एक भाषा नहीं है, जितनी भी भारतीय भाषाएं हैं उन सारी भारतीय भाषाओं की जननी संस्कृत कही जाती है। किसी न किसी रूप में वो संस्कृत से ही निकली हैं। आज कहीं यह तुलना नहीं है मान्यवर, क्लासिकल भाषाओं से संस्कृत का कोई विरोधाभास नहीं। आज हमारे एक मित्र वक्ता कह रहे थे कि संस्कृत के साथ संस्कृत को इतना बजट दिया गया, उनको इतना, उससे उनकी एक मन की ईर्ष्या दिखाई पड़ रही थी। संस्कृत के प्रति जो ईर्ष्यालु भाव है वो प्रदर्शित हो रहा था। संस्कृत भाषियों ने या संस्कृत भाषा ने कभी किसी क्लासिकल भाषा या क्षेत्रीय भाषा का प्रतिरोध नहीं किया, और न संस्कृत का किसी से कोई इस तरीके का वैर है। संस्कृत पढ़े, पल्लवित हो, आगे बढ़े, संस्कृत का में कार्य पद्धति हो, विकसित हो, यह हम सबका प्रयास है। इन तीन संस्कृत विश्वविद्यालयों, केंद्रीय विश्वविद्यालयों की स्थापना से निश्चित रूप से संस्कृत के विद्वानों को शोध और अनुसंधान के अवसर मिलेंगे। संस्कृत केवल एक भाषा ही नहीं है। संस्कृत में अगर आप देखें, चाहे आयुर्वेद हो, चाहे योग हो, चाहे मान्यवर विज्ञान हो, चाहे नाट्य हो, कला हो, आज दुनिया की कोई ऐसी संस्कृति नहीं है जो हमारी संस्कृत भाषा में न हो। जैसा हमारे पूर्व वक्ता ने कहा था कि संस्कृत केवल एक भाषा नहीं है, संस्कृत हमारी वैदिक संस्कृति है और संस्कृत हमारी पहचान है सारी दुनिया में। हमारे संस्कार संस्कृत से जुड़े हुए हैं। हमारी संस्कृति आज भी हजारों वर्ष बाद इतने आक्रांताओं ने जिसे छत विछत करने का प्रयास किया, लेकिन आज इतनी मजबूत थी हमारी संस्कृति जो आज भी जीवित है और जिससे भारत की पहचान सारी दुनिया में बनी हुई। ऐसी समृद्ध भाषा की जब कोई आलोचना करता है तो मान्यवर जरूर पीड़ा होती है। संस्कृत किसी जाति की, किसी धर्म की भाषा नहीं, सार्वभौमिक भाषा मैंने कहा है। और संस्कृत का ज्ञान के लिए कोई किसी के पास कॉपीराइट नहीं है कि ज्ञान, ज्ञान संस्कृत का केवल कोई ही अर्जित कर सकता है। संस्कृत के ज्ञान हर विद्वान, विद्वजन के लिए संस्कृत उपलब्ध है, उसका ज्ञान अर्जित करने के लिए। ऐसी भाषा को आगे बढ़ाने के लिए, ऐसी भाषा में शोध और अनुसंधान हो और हजारों वर्ष पहले का जो हमारा साहित्य है उसके ऊपर अध्ययन हो। आज भी जिस विज्ञान के हम कहते हैं कि पाश्चात्य देशों ने विज्ञान के क्षेत्र में चाहे जितनी प्रगति की हो, लेकिन आज भी हम हमारा जो वैदिक काल का विज्ञान है हम पूरी तरीके से उसको विकसित नहीं कर पाए हैं। आज रामायण में ही कहा गया है, वाल्मीकि रामायण में हो, हजारों वर्ष पहले पुष्पक विमान की अवधारणा थी कि भगवान राम जब अयोध्या, अयोध्या लंका से चले हैं तो पुष्पक विमान से आए हैं। जो विमान 18वीं सदी में आकर बना, हजारों वर्ष पहले हमारे मनीषियों ने बनाया था। जिन अग्न्यास्त्रों की, एटॉमिक बमों की आज बात हो रही है, उस समय महाभारत के युद्ध में मान्यवर इस तरीके से अग्निबाण और कौन-कौन से बाण जिनको कि आज हम विभिन्न रूपों में जिनका अनुसंधान कर रहे हैं, ये सारे विकसित हो चुके थे।
Please please Mister Vaiko, nobody has interrupted.
विज्ञान के क्षेत्र, चाहे आप मेडिकल साइंस के क्षेत्र में हमारा आयुर्वेद सबसे प्राचीन है और जिसमें कहा गया है जब लक्ष्मण को शक्ति लगती है तब वहां से हनुमान जी ला जा करके पर्वत से ले आकर के जड़ी बूटी लाते हैं, वो मूर्छा से जागृत हो जाते हैं। इतना विकसित हमारा औषधि विज्ञान था आयुर्वेद का। तो किसी भी क्षेत्र में, चाहे नाट्य कला में हो, स्वयं शंकर जी ने जो नाट्य किया है वो अपने में अद्भुत है और मैं समझता हूँ नाट्य कला भी हमारे संस्कृत साहित्य में उन ऊंचाइयों पर थी। लेकिन जिसे जैसे जैसे संस्कृत के प्रति उदासीनता बढ़ती गई और आज आवश्यकता है संस्कृत को जड़ों से मजबूत करने की। हम लोग जब प्राइमरी विद्यालयों में, जूनियर स्कूल में पढ़ते थे, संस्कृत अनिवार्य विषय के रूप में पढ़ाई जाती थी, लेकिन इन पिछले वर्षों में संस्कृत की उपेक्षा हुई। संस्कृत विद्यार्थियों को संस्कृत प्राइमरी जो जूनियर स्कूलों में, हाई स्कूलों में अनिवार्य विषय के रूप में होती, समाप्त कर दी गई। और धीरे धीरे जब नीचे से संस्कृत पढ़ के नहीं आते तो उच्च शिक्षा में संस्कृत का ज्ञान सीमित हो गया और आज संस्कृत पाठियों की संख्या कम होती गई। मान्यवर, संस्कृत केवल भाषा के रूप में अगर विकसित की जाती तो जितनी समृद्ध भाषा संस्कृत है उससे निश्चित रूप से हमारी ज्ञान और हमारी गरिमा भी सारी दुनिया में बढ़ती। आज तमाम दुनिया के पाश्चात्य देश संस्कृत साहित्य में शोध और अध्ययन कर रहे हैं। हमारे यहाँ की तमाम पांडुलिपियाँ यहाँ से ले जा कर के उनका अध्ययन करने का काम कर रहे हैं, लेकिन अपने ही देश में संस्कृत के उन तमाम ग्रंथों का अध्ययन या उसके ऊपर शोध अभी तक नहीं हो सका। मान्यवर, जो जम्मू कश्मीर आज आतंकियों का अड्डा बन गया, कभी शैव दर्शन का केंद्र हुआ करता था और संस्कृत के महान विद्वान वहाँ पर पैदा हुए और उन्होंने संस्कृत साहित्य को आगे बढ़ाने का काम किया। जिन पाणिनि की बात अभी हमारे मित्र ने कही, पाणिनि संस्कृत व्याकरण के ऐसे विद्वान थे कि मैं समझता हूं किसी भाषा में व्याकरण का ऐसा विद्वान शायद ही कोई दूसरा जन्मा हो। ऐसे ऐसे विद्वान जिस भाषा ने दिए हों, ऐसे ऐसे विद्या भारती के पुत्र जिसने जन्मे हों, ऐसी भाषा को विकसित करना हम सब भारतीयों का एक दायित्व बनता है। संस्कृत देव भाषा कही जाती है और इसका विकास केवल सेंट्रल यूनिवर्सिटी बन जाने से नहीं होगा। माननीय मानव संसाधन मंत्री जी से मेरा आग्रह होगा, संस्कृत को जूनियर हाई स्कूल से ही इसे जोड़ना चाहिए। High school, junior high school, high school और इंटर की कक्षाओं में जब संस्कृत पढ़ाई जाएगी तभी आपके इन संस्कृत विश्वविद्यालयों में आकर के संस्कृत के विद्यार्थी आएंगे और संस्कृत की शिक्षा प्राप्त कर सकेंगे और तभी संस्कृत का विकास हो सकेगा। संस्कृत का विकास, मैंने आपके इस प्रयास के लिए मैं आपकी सराहना करता हूं, आपने सराहनीय कदम उठाया है, लेकिन तीन केंद्रीय विश्वविद्यालय 130 करोड़ आबादी के उन संस्कृत भाषियों के लिए या संस्कृत पाठियों के लिए पर्याप्त नहीं होंगे। संस्कृत भाषा का विस्तार, जो भी संस्कृत विद्यालय चल रहे हैं धीरे धीरे मरणासन्न अवस्था में हैं, उनमें अध्यापकों की नियुक्ति की जाए, उनके भवनों की व्यवस्था ठीक से की जाए, वहाँ पठन पाठन का समुचित वातावरण बनाया जाए, जो ताकि संस्कृत विद्यालयों के पुनर्जीवन की आवश्यकता है। और यह काम जब आप प्राथमिकता में करेंगे, जब सेकेंडरी स्कूल से संस्कृत के विद्यार्थी निकलेंगे, प्रथमा मध्यमा करके संस्कृत के जब अच्छे विद्यार्थी आएंगे, तब शास्त्री और आचार्य की डिग्री लेने के लिए विश्वविद्यालय में जा सकेंगे। लेकिन जब तक मध्यमा स्तर तक संस्कृत की अच्छी पढ़ाई नहीं होगी तो हम आगे उच्च शिक्षा में संस्कृत के विद्यार्थी कहाँ से लाने का काम करेंगे। और इसके लिए देश में जो भी संस्कृत विश्वविद्यालय स्थापित हैं उनको कैसे विकसित किया जाए, वहाँ पर जो अध्यापकों के पद रिक्त हैं, जो शिक्षकों के पद रिक्त हैं, उनको भर करके वहाँ पर अच्छे पठन पाठन की व्यवस्था की जाए। उत्तर प्रदेश में ही मैंने देखा कि बड़ी संख्या में संस्कृत के विद्यालय चाहे मध्यमा विद्यालय हो, चाहे महाविद्यालय हो, संस्कृत दयनीय स्थिति में है। आज आवश्यकता है उन विश्वविद्यालय महाविद्यालयों को पुनर्जीवित करने, वहाँ पर जो पद सृजित हैं उन अध्यापकों की नियुक्ति की, मध्यमा तक के विद्यालयों को भी आगे विकसित करने की आवश्यकता है। और मैं समझता हूँ संस्कृत का विकास इस देश की संस्कृति का विकास होगा, इस देश का गौरव बढ़ेगा। एक ऐसी गौरवशाली भाषा जिसे हम देव भाषा के रूप में जानते हैं, जिसका इतना समृद्ध साहित्य है, दुनिया संस्कृत के जो हमारे संस्कृत साहित्य से प्रभावित है, ऐसी साहित्य और साहित्य में जो कुछ लिखा गया है उसकी जब हम अच्छे ढंग से उस पर शोध और अनुसंधान करेंगे तो मैं समझता हूं चाहे वैज्ञानिक दृष्टि से हो, चाहे औषधि के क्षेत्र में हो, चाहे नाट्य कला के क्षेत्र में हो, चाहे राजनीति शास्त्र के क्षेत्र में हो, चाहे समाज के प्रति हमारे दायित्वों के संबंध में हो, संस्कृत के एक ऐसा साहित्य, संस्कृत में ऐसा साहित्य भरा हुआ है कि जीवन का कोई क्षेत्र नहीं है जो संस्कृत साहित्य में उसके लिए सही मार्गदर्शन न हो और सही दिशा न दी गई हो, केवल उसके अध्ययन की आवश्यकता है। मान्यवर, मैं माननीय मानव संसाधन मंत्री जी से चाहूँगा, मेरा व्यक्तिगत निवेदन होगा कि आज हम सबका ये दायित्व है, अपनी राष्ट्रभाषा, अपनी देव भाषा के प्रति हम सबका दायित्व है और नैतिक दायित्व है कि संस्कृत भाषा को देश में कैसे पुनर्स्थापित किया जाए, संस्कृत विद्यालयों को कैसे फिर से ठीक से संचालित किया जाए, संस्कृत शिक्षा की जो दुर्दशा ये आज़ादी के 60-65 सालों तक हुई है उसे कैसे बहाल करके संस्कृत भाषा को कैसे देश में फिर से स्थापित करने की दिशा में संस्कृत का उस गौरवशाली साहित्य है उसका शोध और अध्ययन करके संस्कृत के माध्यम से हम देश के गौरव को बढ़ाने का काम कर सकें। मैं इसके साथ ही माननीय माननीय मानव संसाधन विकास मंत्री जी स्वयं भी संस्कृत के विद्वान हैं, मैं उन्हें अच्छी तरह से जानता हूं, संस्कृत के प्रति उनकी अभिरुचि है, लेकिन ये अभिरुचि केवल तीन विश्वविद्यालय केंद्रीय विश्वविद्यालयों की रचना से पूरी नहीं होगी। देश में तमाम सारी संस्कृत की संस्थाएं हैं, उनकी तरफ भी आपका दृष्टिपात होना चाहिए। माननीय सदस्यों ने अपने अपने राज्यों के संस्कृत विश्वविद्यालयों और संस्कृत महाविद्यालयों पर चिंता व्यक्त की। मैं माननीय मंत्री जी का ध्यान उस ओर भी ले जाना चाहूँगा कि देश में जो भी संस्कृत की संस्थाएं हैं उनको कैसे ठीक से चल संचालित हों, कैसे वहाँ पठन पाठन का माहौल बने। और एक बात मैं आपसे और कहना चाहूँगा माननीय उपसभापति महोदय, कोई भी भाषा जब तक रोजगार से नहीं जुड़ती तब तक वो दीर्घजीवी नहीं होती। संस्कृत को रोजगार से जोड़ने की आवश्यकता है। संस्कृत को रोजगार से जोड़ने की दिशा में जब तक प्रयास नहीं होगा, संस्कृत पाठियों का भविष्य जब तक उज्जवल नहीं होगा, तब तक संस्कृत का विकास और संस्कृत का विस्तार नहीं होगा। इस दिशा में गंभीर चिंतन की आवश्यकता है। संस्कृत विद्यालयों में पढ़े बच्चों का उज्जवल भविष्य हो, उनका भविष्य निर्धारित हो, और इस दिशा में अगर सरकार काम करेगी तो बहुत सारी संभावनाएं हैं। संस्कृत के साथ साथ सामाजिक विज्ञान, विज्ञान के विषय भी पढ़ाए जाएं। केवल किसी विद्यार्थी को केवल संस्कृत विषय ही नहीं, संस्कृत के साथ साथ सामाजिक विज्ञान के विषय, विज्ञान के विषय, जैसा और भी हमारे साथियों ने कहा कि संस्कृत पढ़ने वाले को फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी और दूसरे विषय भी, जाग्रफी, हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस, जो सब्जेक्ट वो लेना चाहे उसको जोड़ करके। मान्यवर, हमारा पंद्रह मिनट का समय है,
दो आदमी, दो स्पीकर्स हैं आपके।
हाँ हाँ, तो अभी दो ही तीन मिनट मैं, मैं सका तो इसलिए मैं आपके माध्यम से माननीय उपसभापति महोदय, माननीय मंत्री जी से मेरा आग्रह है कि जब आपने इतना बड़ा काम किया है, आपने भारतीय जनता पार्टी के उस फैसले को आज प्रभावी किया है कि 2014 में हमने कहा था कि तीन संस्कृत विश्व जो डीम्ड यूनिवर्सिटी इनको हम केंद्रीय विश्वविद्यालय बनाएंगे।
तेरह तेरह मिनट, तेरह, थर्टीन मिनट्स प्लीज, तेरह।
आज इस विधेयक के माध्यम से आपने उस कथनी और करनी के अंतर को मिटाने का काम किया। आपसे हम सबको आशाएं हैं कि आपके रहते देश में संस्कृत का विकास होगा, संस्कृत का विस्तार होगा। लेकिन माननीय मंत्री जी, जब तक संस्कृत को रोजगार से नहीं जोड़ा जाएगा, आज आवश्यकता इस पर चिंतन करने की, संस्कृत को रोजगार परक बनाने की और संस्कृत को देश में पुनः स्थापित करके दुनिया में गौरवशाली भाषा के रूप में से।
Thank you, thank you, thank you. धन्यवाद वाजपेयी जी, धन्यवाद वाजपेयी जी, धन्यवाद, धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
श्री पी एल पुनिया जी।